टीवी की दुनिया में रिष्टे बनना और बिगरना कोई बड़ी बात नहीं टीवी सितारे छोटी छोटी बातों पर ब्रेक अप करने से परहेश नहीं करते कुछ सितारे तो ऐसे भी हैं जिन्नोंने अपनी पर्सनल लाइफ का तमाशा ही बना दिया था ये स्टार्स अपनी लव लाइफ को लेकर टीवी तक पहुच कहे थे इन टीवी स्टार्स की जिंदगी में मची उथल पुथल लोगों ने नेशनल टीवी पर देखी थी इस लिस्ट में कई पॉप्लर स्टार्स के नाम शामिल हैं आपको भी बताते हैं कि वो कौन-कौन थे और क्या थी वज़र निशा रावल और करण महरा खबरों के माने तो कंगना रुनौत के रियालिटी शो लॉक अप में टीवी आक्टर करण महरा की एट्रीग हो चुकी है ये बास साफ हो चुकी है कि कंगना के शो में निशा रावल भी हिस्सा बनने वानी है ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि निशा और करण एक ही शो में नसर रहेंगे अगर ऐसा होता है तो शो के दोरान निशा और करण महरा का आमना सामना भी हुगा बीते साल निशा ने अपने पती पर घरेलू हिंसा के आरूप लगाये थे इन आरूपों की वज़े से करण को जेल की हवा भी खानी पड़ी थी अब ये कहना गलत नहीं होगा कि इन दोनों का एक ही शो में होना भुचाल ला सकता है मदुरीमा तुली और विशाल अदित्य सिंग मदुरीमा और विशाल सिंग की चोड़ी को भला काम कैसे भू सकता है मदुरीमा तुली ने विशाल अदित्य सिंग की फ्राइपन से पिटाई करके अपनी चोड़ी को फेमस कर दिया था रेक अप के बाद मदुरीमा और विशाल ने एक साथ नजबली में काम किया था शोके दोरान मदुरीमा ने विशाल सिंग के मून पर तमाज़ा भी मारा था सेट पर मदुरीमा और विशाल की लड़ाई की खबरे आम हो चुकी थी जिसके बाद मदुरीमा और विशाल की बिगबाउस ट्रेटिन के घर में एंट्री हुई यहाँ पर भी मदुरीमा और विशाल के जबनों ने लोगों का ध्याद अपनी तरफ खूब की जा था अरहान और रश्मी दिसाई बिगबॉंस रटिन के घर में रश्मी दिसाई को सपोर्ट करने के लिए उनके बॉइफरेंड अरहान खान में एंट्री दी थी हाला कि कुछ टाइम के बाद अरहान को ही सपोर्ट की जरूरत पर गए सर्मान ने अरहान की शादी और बच्चे को लेकर चौकाने वाले खुडासे कर दिये थे जिसके बाद अरहान और रश्मी के बीच जगने शुरू हो गए हाल तो ये था कि रश्मी अरहान की शकल से भी नफरत करने लगे थी बिगबॉस रटिन के घर में अरहान और रश्मी का ब्रेक अप हो गया जिसके बाद अरहान और रश्मी के बीच भयंकर लड़ाईयां देखने को मिली जिसके बाद खुड सर्मान खान ने घर में आकर अरहान और रश्मी से बाच्चित की थी और दिव्या अगरवाल प्रियंक शर्मा बिकवाउस सिलैमन के घर में प्रियंक शर्मा पेनफशा सुनावाल के साथ नेन मतका करते नज़र आए प्रियंक की इस हरकत ने दिव्या अगरवाल का फूल खाला दिया था दिव्या ने बिना देर किये विकवाउस 11 के घर में एंट्री की घर में आते ही दिव्या ने प्रियांग से ब्रेक अप कर लिया था ब्रेक अप के बाद सुनते ही प्रियांग शर्मा फूट फूट करोने लगे थे पूरे जमाने ने दिव्या और प्रियां की लव स्टोरी का दी एंड होते टेलेविजिन पर देखा था पर तो देखाना आपने किस तरह से इन बड़े-बड़े कपल्स ने अपने प्यार का तमाशा सरयाम किया था